वाल्गाम बैक टू माई चैनल कैसे हो आप सब मैं इस वीडियो में आपके साथ जो आप शेयर करने जा रही हूं वो है एक सीरम वीडियो फेस सीरम जो की है होम मेड जो आप घर में इसली बना सकते हैं और उसे आपकी स्कीन बहुत जादा है उसे यूज करने से आपकी स्कीन में बहुत जादा इंप्रूब्मेंट आएगा आपकी स्कीन हैल्दी बनेगी वो मैं सब आपको बताऊंगी कि क्या चीज कैसे वक करती है हमारे स्कीन में यह नाइट सीरम है इसमें आपको 5-6 चीज़े चाहिए उल्ली जो कि most प्रॉबली लड़कियों के पास तो घर में अबिलेबल होंगी क्योंकि हम वो बहुत जादा रूटीन में अपना यूज करते हैं मैं इस सीरम को यूज करती हूँ मुझे 15-20 दिन हो गया है मैं कुछ भी चीज आपके साथ जब भी शेयर करती हूँ चाहे वो हूममेड हो चाहे वो घर भार के प्रोडेक्ट्स हों पहल करने को मेरी स्किन बहुत जादा है इसकिन में शाइन रहती है वो मैं आपको आगे बताती हूँ सब चीजे तो चली जल्दी से वीडियो देख लेते हैं कि इसमें क्या क्या चाहिए और वो कैसे बनाना है कैसे यूज करना मैंने जस्ट अभी एक मेंक वीडियो शूट किया को लाइक जरूर करना मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना और बैल आइकन है साथ में उसे जरूर हिट कर दीजेगा ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियो की नोटिफिकिशन आपको मिलते रहें तो चली जल्दी से देख लेते हैं कि सीरम कैसे बनान में रगता है पिंपल्स को भी दूर करती है कॉफी कॉफी स्किन के लिए रियल में बहुत अचा है प्राइटनिंग देती है कॉफी स्किन को एक चमच मैं कॉफी लूगी उसके बाद जो मैं एड करूंगी विटामिन E के कैपसूल मैं दो विटामिन E के कैपसूल लूगी बालों लगाने के लिए हैर केर में ज़रूरी होता हैं। स्किन केर में बहुत ज़रूरी होता है। में बहुत अच्य बना था है। तो आपको एक बहुत अच्छा इसमें चैंजिस लिखेंगे अपने फेस पे और उसके बाद मैं आड़ करूंगी ग्लिसरिन, बहुत ही कम लोग जानते होंगे कि ग्लिसरिन फेस के लिए बहुत अच्छा मेशिराइजर है, मैं इसमें एक चमच एड़ कर दिया है गलिसरुन उसके बाद जो मैं इस सीरम में एड़ करूंगी वह है ऑलिव ऑईल बहुत से लोग अपने खाने में यूज करते हैं क्योंकि आप देखते होंगे कि कई लोगों के फेस बहुत जादा शाइन रहती है बहुत जादा गलो रहता है एजनीं से बचाएगा ओलिव ऑईल बहुत सारे काम करता है शाइन प्रवाइड करेगा फेस पर एक चमच मैंने ओलिव ऑईल ले लिया है उसके बाद मैं जो इसमें एड़ करूंगी वो है हनी आप जो भी हनी यूज करते हैं वो ले सकते हैं मैं एक चमच जिसमें हनी डाल करेगा अच्छे से उनकी स्किन मौशराइज करेगा एक स्कून मैंने लिया है हनी अब उसके बाद मैं इसमें जो एड़ करूंगी वो है रोज वाटर रोज वाटर हमारी स्किन पर थोड़ी बहुत जलन वगारा है उसे भी ठीक करता है जलन को फेस पे एक आप देखते हो क रोज वाटर में किती अच्छी फ्रेग्नेंस होती है स्मैल होती है बहुत फ्रेश रखता है इसकिन को फ्रेशनस ही रहती है फेस पे एक चमज मैंने रोज वाटर एड़ किया है और जो मैं लास्ट प्रोड़क्ट लूँगी वो है मेरा आल टाइम फेवरिट अलोवेरा ज वाट दूँगी और चाहें तो मैं इसे दो-तिन दिन बाद यूज करूं चाहें मैं सेम डे आप यूज कर सकते हैं जैसे आपको ठीक लगे वैसे आप यूज कर सकते हैं यह सीरम बनके रेड़ी है आई होप आप लोगको अच्छा लगा यह सीरम रेड़ी हो गया है आप अ कर रहाई हूं मैंने आप भी आपको बताया कि मैंने एक वीडियो शूट किया था उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्टिंब बाक में डाल दूगी तो आप मैं अपने फेस पे लगाऊंगे टोनर मैं हमेशा ही लगाती हूं टोनरगाने यह के बाद आपके हटों से डैप डैप करके सारे मेए अच्छे से ऍभी मिस सेर्म करें दोग इस लेकल आपको एक बहुत अच्छा ग्लो लगेगा कुछ ट्याइम में, ये आपने few drops लेनी है, आपको ये night में लगाना है, और पहले सबसे पहले आपने लगाना है, और face wash करना है, face wash करने के बाद आपने add करना है, इसके ले आपको 4-5 drops चाहएं, एक 2-3, 4-5 drops चाहएं आपको, और इसकी अच्छे से massage करो अपन आपको सबसे पहले फेस वाश करने से पहले अपना कोई भी टोनर लगा लेना अगर आप टोनर यूज नहीं करते हैं तो रोज वाटर सिंपल लगा के देन उसे इसके बादी से अप्लाई करना और आप अपना इतने टाइम आप सोती हैं और आप अगले दिन देखेंगे तो आपके डे बाइडे मैं यह नहीं कोंगे आपने एक राधू लूक है तो आपको बहुत ज़ादा नेक्स्ट बहुत ज़्यादा आप द्मट को बहुत अच्छा लो नजर आएगा आपकी स्किन का टैक्चर बहुत अच्छा हो जाएगा तो आप प्लीज इसे जरू ट्राइ कीजेगा आपके लिए बहुत जदा हैरफुल राने वाला है ये वीडियो मैं आपसे मुलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में बाई